PTE reading में although, EVENTHOUGH, despite, regardless, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमेशा से बच्चों को परेशान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम ऐसी सारी परेशानियों को दूर करेंगे और ये समझेंगे कि इन वर्ड्स में क्या डिफरेंस है और ये वर्ड कहाँ पर कैसे यूज़ होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो के इंट्रोडक्शन से शायद आपको ये पता चल गया होगा कि आज हम आपका फेवरेट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो पिछले काफ़ी समय से आप लोगों की लगातार रिक्वेस्ट आ रही थी कि ये although, EVENTHOUGH, despite, regardless of, however, ये कब कैसे कहाँ यूज़ करने होते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ग्रामेटिकल लेवल पर इसमें काफ़ी सारे डिफरेंसेस हैं। तो आज की इस पूरी वीडियो में जितने भी डिफरेंसेस हैं उन सबको समझने की ट्राई करेंगे। हम ये भी देखेंगे कि कोमा कहाँ पे आता है, कहाँ पे नहीं आता, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है reading and writing fill in the blank में जब हमें इनमें से कोई ऑप्शन मिलता है तो दो या तीन ऑप्शन इसी वजह से एलिमिनेट हो जाते हैं कि कोमा और फुल स्टॉप सही जगह पे नहीं लगा हुआ। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी एक हेल्दी सा डिस्कशन करेंगे इस चीज़ के ऊपर। तो बिना कोई समय गवाए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक स्लाइड की तरफ चलते हैं जहाँ पे मैंने आपको ये सिखा रखा है कि जितने भी वर्ड्स हैं उनको हम किस तरह से तीन अलग-अलग कैटेगरी में बांट सकते हैं। तो देखिए सारी की सारी जो कन्फ्यूज़न है वो शुरू होती है तीन वर्ड से, और मैं चाहता हूँ आप उन तीनों वर्ड्स को अच्छे से समझें। सबसे पहला लिंकर। लिंकर क्या होते हैं, कैसे होते हैं, उनके बारे में हम आने वाली कुछ स्लाइड में पढ़ेंगे, लेकिन अभी सिर्फ इतना ध्यान रखें कि ये तीन वर्ड जो हैं ये हमेशा कन्फ्यूज़न क्रिएट करते हैं। सबसे पहला लिंकर, देन स्टार्टर्स और तीसरा कनेक्टर्स। इससे पहले कि हम इस वीडियो में आगे बढ़ें, मैं ये चीज़ क्लियरली कन्वे करना चाहता हूँ कि मैं इस वीडियो में कुछ फैक्ट को जानबूझ के तोड़ मरोड़ के आपके सामने रखूंगा। फॉर एग्जाम्पल, लिंकर, स्टार्टर और कनेक्टर में काफ़ी सारी वेबसाइट पे आपको ये बताया जाएगा कि कोई बड़ा डिफरेंस नहीं होता, ये तीनों सेम है। पर मैंने इन तीनों को अलग-अलग इसलिए रखा है सो that मेरे जो ये students हैं PTE वाले, जो अक्सर ALTHOUGH और देयरफॉर में कंफ्यूज रहते हैं, तो इनको ये क्लियरली समझ आए कि कौन सा वर्ड किस जगह पे आता है और हमें कैसे इन वर्ड्स में डिफ्रेंशिएट करना है। इस वीडियो में बताएगी काफ़ी बातों के ऊपर शायद कुछ ग्रामेरियन या ऐसे बच्चे जिनको Grammar का थोड़ा बहुत नॉलेज है वो कमेंट्स करेंगे कि ऐसा नहीं होता, बट देखिए मेरा अल्टीमेट टारगेट है कि जो फाइनल प्रोडक्ट है, मतलब फाइनल जो आपकी समझ है, अंडरस्टैंडिंग है, उसमें कोई कमी ना आए। इन नामों से कंफ्यूज मत होना, ये नाम सिर्फ मैंने अपनी समझ के लिए और आपकी समझ के लिए रखे हैं। तो आप कल को किसी दूसरे इंसान से बात करें और वो बताए कि ये लिंकर नहीं होता, तो इस चीज़ से परेशान मत होना, आपको समझ आ जाए, बस वही मेरा आखिरी मकसद है। सबसे पहले बात करते हैं लिंकर्स के बारे में। तो देखिए लिंकर नाम से क्लियर है, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मैं क्लियरली करना चाहता हूं कि लिंक करने का काम करते हैं। लिंक करने का मतलब आपने एक सेंटेंस लिखा होगा और आप जब सेकंड सेंटेंस उसके आगे एक और लिखने की ट्राई करेंगे तो आप ये चाहेंगे कि पिछले सेंटेंस से आप नए सेंटेंस को लिंक कर दें।
लिंक का मतलब जैसे मैं यहाँ पे बैठा हूँ और मेरा लिंक एक मान लीजिए मध्य प्रदेश में है, तो लिंक का मतलब ज़रूरी नहीं कि दोनों साथ में हो, लेकिन दोनों में आपस में कुछ कनेक्शन है, कुछ उनका आपस में संबंध है, लिंक है। सो इस तरह से जो वर्ड दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं उनको हम लिंकर्स कहते हैं। आपके सामने इसकी डेफिनेशन जो मैंने टूटी फूटी से बनाई है, आप इसको पढ़ लें। Linkers are used to connect two sentences together without missing the flow. आप एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस में जाएंगे तो बीच में फ्लो कहीं गायब ना हो जाए, इसलिए उनके बीच में लिंकर का अक्सर इस्तेमाल किया जाता है। ये बात आप हमेशा ध्यान रखें कि लिंकर हमेशा एक फुल स्टॉप के बाद आएगा, क्योंकि मैंने बताया एक सेंटेंस और दूसरे सेंटेंस के बीच में लिंकर आता है तो हमेशा फुल स्टॉप के बाद लिंकर लिखा जाता है और लिंकर के बिल्कुल बाद हमेशा आपको एक कोमा मिलेगा। कुछ एग्जाम्पल लिंकर के जो अक्सर आप देखते हैं वो है देयरफॉर, ड्यू टू it या हाउएवर। तो इन वर्ड से पहले आपको हमेशा फुल स्टॉप मिलेगा और इन वर्ड के बाद आपको हमेशा एक कोमा मिलेगा। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखें। अब मैं एक सेंटेंस आप विजुलाइज करें तो ये एक सेंटेंस आपके सामने रखा हुआ है, आप इसको ध्यान से देखें। देखिए एक सेंटेंस आ रहा है, उसके बाद एक फुल स्टॉप आता है, उसके बाद जो डैश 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 है वहां पर एक लिंकर आएगा, उसके बाद कोमा आएगा और कोमा के बाद एक और सेंटेंस आएगा। अब ये जो पहला सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस है, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करने का काम जो है वो लिंकर करेगा। तो I hope आपको लिंकर का कंसेप्ट क्लियर होगा, लिंकर कहाँ पे आते हैं और लिंकर का काम क्या होता है। बढ़ते हैं आगे, हमारे पास अगला जो वर्ड है that is starter. Starter नाम से पता लग रहा है कि ये सेंटेंस की स्टार्टिंग में आएंगे। और दूसरी बात ये ध्यान रखना कि ये दोनों सेंटेंसेस जिनको ये कनेक्ट करते हैं, देखो ये तीनों जो कंफ्यूज करते हैं, लिंकर, स्टार्टर और कनेक्टर, ये तीनों दो सेंटेंसेस के लिए काम में आते हैं। जब भी दो सेंटेंस फिल्म में आएंगे तभी ये तीनों में आपको कंफ्यूजन होगी। तो लिंकर बीच में आके दोनों को कनेक्ट करता है। स्टार्टर में on the other hand sentences के बीच में नहीं लिखा जाता स्टार्टर को, स्टार्टर हमेशा पहले सेंटेंस से ठीक पहले लिखे जाते हैं। तो मतलब अगर आपके पास पहला सेंटेंस और आप उसकी स्टार्टिंग में कुछ ऐसा वर्ड लिख देंगे जिसकी वजह से सेकंड सेंटेंस अपने आप आके उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। Start a sentence in such a way that next sentence has to connect with it. तो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाने की ट्राई करता हूं, लेकिन हाँ उससे पहले ये ध्यान रखें कि स्टार्टर से पहले हमेशा एक फुल स्टॉप आएगा, लेकिन स्टार्टर के बाद कभी भी कोमा नहीं आएगा। तो इस कोमा और फुल स्टॉप से इनको पहचानने में काफ़ी हेल्प होगी। याद रखें लिंकर के पहले फुल स्टॉप और बाद में कोमा आता है, स्टार्टर से पहले फुल स्टॉप तो आता है लेकिन बाद में कोमा नहीं आता, ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी क्या मतलब आएगा ही नहीं, कभी भी नहीं आएगा। कुछ एग्जाम्पल आपने अक्सर देखा होगा, ALTHOUGH, सिंस, WHILE, इनसे पहले हमेशा आपको एक फुल स्टॉप मिलेगा, लेकिन इनके बाद में कोमा कभी भी नहीं लिखा जाता। अब मैं कुछ एग्जाम्पल आपके सामने लाइक this मैंने लिखा हुआ है। सबसे पहले फुल स्टॉप से स्टार्ट हुआ सेंटेंस और आप देख सकते हैं कि उसके बिल्कुल बाद एक स्टार्टर आपके सामने आता है। स्टार्टर के बाद कोई कोमा नहीं है और सीधा सेंटेंस कंटिन्यू होता है। हालांकि इस सेंटेंस में आगे जाकर कहीं पे एक कोमा आ जाएगा और उसके बाद अपना सेकंड पार्ट आगे कंटिन्यू होगा। तो मैं अभी तक दो पढ़ाए हैं, दोनों के एक एक एग्जाम्पल आपको बोल के सुना देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए। लिंकर में बीच में कोमा आता है, जैसे मान लीजिए मैंने कहा The population of India is increasing full stop, however comma the population of Pakistan is decreasing. Bharat की पॉपुलेशन बढ़ रही है, हालांकि पाकिस्तान की पॉपुलेशन कम हो रही है, तो हाउएवर के बाद अपने सेंटेंस को चेंज कर देते हैं। Example, whatever India Pakistan seriously मत लेना, काफ़ी सारे students पाकिस्तान के भी हैं तो कोई दिल पे मत लेना इस चीज़ को। नेक्स्ट, स्टार्टर ऐसे नहीं आएगा, स्टार्टर कुछ इस तरह से आएगा, ALTHOUGH the population of India is increasing comma the population of Pakistan is decreasing. आप देख सकते हैं कि ALTHOUGH से सेंटेंस स्टार्ट हुआ और इसके बाद पहला सेंटेंस कोमा दूसरा सेंटेंस आएगा। सो ये बेसिक डिफरेंस है, लिंकर बीच में आके सेंटेंसेस को कनेक्ट करता है, स्टार्टर शुरू में लिखा जाता है और सेंटेंसेस को आपस में जोड़ता है। तीसरा एक और पार्ट जो कि इस पूरी कंफ्यूजन को एक अगले लेवल पे ले जाएगा, that is connector. Connector का मेन काम काफी हद तक लिंकर के जैसा होता है, पर कनेक्टर दो सेंटेंसेस ना बना के उन दोनों को आपस में इतने अच्छे से बांध देता है कि दोनों मिलके एक सेंटेंस बन जाते हैं। तो जब दो सेंटेंसेस की जगह पर एक सेंटेंस लिखा आ जाए तो उसमें बीच में कोमा के बाद आप कनेक्टर का इस्तेमाल होता हुआ देखेंगे। यूज इसका इस्तेमाल किया जाता है एक सेंटेंस बनाने के लिए दो सेंटेंसेस से, दो को एक में कन्वर्ट करने का काम करता है। हमेशा कोमा के बाद ये आता है, ये ध्यान रखें। एग्जाम्पल सो, बट एंड, ये तीन एग्जाम्पल इसके काफ़ी कॉमन है और भी काफ़ी हैं। मैं, मैं आगे पूरी लिस्ट आपको दे दूंगा, उस लिस्ट में आप अच्छे से देख पाएंगे कि कौन सा कनेक्टर कहाँ पर कैसे काम आएगा। इसका इस्तेमाल अगर आप सेंटेंस में देखें तो पहला सेंटेंस कोमा के बाद सेकंड सेंटेंस। अब देखो ये पूरा है तो एक ही सेंटेंस, तो मैं पहला और दूसरा नहीं कह सकता टेक्निकली, पर आपको समझ आना चाहिए कि एक्चुअली में दो को मिला के एक बनाया गया, तो दोनों अलग-अलग थे। जैसे मैंने कहा the population of India is increasing but the population of Pakistan is decreasing, तो बट बीच में जो आया उस बट ने इन दोनों को एक बना दिया, हालांकि ये दोनों सेपरेट सेंटेंसेस थे। सो I hope इस कैलकुलेशन के बाद, ये सारा कुछ देखने के बाद आपको लिंकर में और कनेक्टर में और, आ, स्टार्टर में जो डिफरेंस है वो बेसिक पता चला होगा। अब आगे बढ़ते हैं, एक और अगला पड़ाव है जिसको मैं चाहता हूँ आप पार करें साथ में। जब ये सब पार हो जाएगा उसके बाद आपको एक पूरी लिस्ट मिल जाएगी जिससे आपको सब कुछ समझने में काफ़ी आसानी रहेगी। तो अगला जो पड़ाव है वो है तीन केसेस। अब देखिए क्या होता है कि जिन दो सेंटेंसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए हम लिंकर स्टार्टर का यूज करते हैं, उनमें से जो सेंटेंसेस हैं वो तीन तरह से आपस में जुड़ सकते हैं। तो वो जो तीन केसेस हैं वो तीनों केसेस को ध्यान से समझना। दो सेंटेंसेस तीन तरह से आपस में जुड़ेंगे, या तो वो कंट्रास्ट दिखाएंगे, या फिर वो सपोर्ट या एडिशन दिखाएंगे, और या फिर वो रिजल्ट दिखाएंगे। अब मैं तीनों को एक एक करके समझाने की ट्राई करता हूं। सबसे पहला, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि दोनों सेंटेंस बिल्कुल एक दूसरे से उल्टी बात करें। जैसे इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ रही है, पाकिस्तान की पॉपुलेशन कम हो रही है, that's contrast. मैंने कहा कि मैंने ielts में सात बैंड किए हैं, PTE में मैंने तीन बैंड किए हैं, तो दैट्स कंट्रास्ट। या फिर मैं ऐसा कह सकता हूँ कि आशीष काफ़ी अमीर है जबकि निशा काफ़ी गरीब है। तो अब एक इंसान अमीर है, दूसरा गरीब है, तो दोनों में काफ़ी कंट्रास्ट है। कंट्रास्ट का मतलब बिल्कुल ऑपोजिट। जब आप दो सेंटेंसेस लिखें तो उनको आपस में जोड़ने के लिए हम कंट्रास्ट वाले वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे। अब ये कंट्रास्ट वाले वर्ड्स की पूरी लिस्ट आपको आगे मिल जाएगी। कंट्रास्ट के कंसेप्ट को समझाने के लिए मैं अक्सर मेन बैच में कहता हूँ कि आप ये समझें कि सेंटेंस दो तरह के होते हैं, या तो पॉजिटिव सेंटेंस या नेगेटिव सेंटेंस। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों जब आपस में बिल्कुल ऑपोजिट हों और आपस में जोड़ने हों तब हमें इस तरह के सेंटेंसेस का या इस तरह के वर्ड्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, किसी का अमीर होना पॉजिटिव है तो किसी का गरीब होना नेगेटिव हो सकता है। उनको जोड़ने के लिए आपको कंट्रास्ट की आवश्यकता होगी। On the other hand support या एडिशन में हम सेम पोलैरिटी के वर्ड सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक अच्छी बात को अगर एक अच्छी बात से जोड़ना चाहें, जैसे मैंने कहा कि भारत की पॉपुलेशन बढ़ रही है एंड पाकिस्तान की पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, या मैं कहूँ कि भारत की जीडीपी ग्रो कर रही है एंड पाकिस्तान की जीडीपी भी ग्रो कर रही है। फॉर एग्जाम्पल मैं कह सकता हूँ कि आ, मैंने ielts में नो बैंड किए हैं और PTE में भी नो बैंड किए हैं। तो इस तरह से जब अपने ऐसे सेंटेंसेस में जिनमें दोनों में सेम चीज़ आप कह रहे हैं, दोनों बुरी भी हो सकती हैं। जैसे मैंने कहा कि रमेश भी बीमार है और मोहिनी भी बीमार है, तो दोनों बीमार हैं, दोनों बुरी चीज़ें, दोनों बुरी बातें हैं, तो दोनों को जोड़ने के लिए हमें सपोर्ट या एडिशन की नीड होगी। तो ये बिल्कुल डिफरेंट कैटेगरी आ गई। देखो, जब पॉजिटिव नेगेटिव है तो कंट्रास्ट, जब पॉजिटिव पॉजिटिव है या नेगेटिव नेगेटिव है तब अपने सपोर्ट वाले वर्ड्स का यूज करेंगे। तीसरी कैटेगरी भी इसी तरह से आती है, रिजल्ट। रिजल्ट का मतलब आपने बचपन में या अभी भी अपने घर पे सुनते होंगे कि अच्छे का नतीजा हमेशा अच्छा होता है और बुरे का परिणाम हमेशा बुरा होता है। सिमिलरली अगर आप एक बुरे सेंटेंस के साथ एक बुरे सेंटेंस को जोड़ें तो उसके लिए आप रिजल्ट वाले वर्ड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या अच्छे के साथ अच्छे को जोड़ने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। सवाल यह है कि सेकंड और थर्ड में क्या डिफरेंस है, तो पहले तो डिफरेंस समझो। डिफरेंस ये है कि सपोर्ट में अपने दोनों सेंटेंसेस फ्री स्टैंडिंग होंगे, पहला और दूसरा, उनका आपस में कुछ खास अच्छा कनेक्शन नहीं होगा, लेकिन रिजल्ट में दोनों एक दूसरे की वजह से होते हैं। अगर पहला एक्शन नहीं हुआ होता तो सेकंड वाला एक्शन भी नहीं होता, तो उसको हम रिजल्ट की कैटेगरी में रखेंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए कह सकता हूँ कि मैंने ielts में नाइन बैंड किए हैं और PTE में भी नो बैंड किए हैं, तो ये सपोर्ट है। इसमें ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैंने ielts में बैंड स्कोर किया तभी मुझे PTE में स्कोर मिला। अगर मैं ielts में नहीं करता तब भी PTE में तो आ सकता था, लेकिन यहाँ पे जो कोशिश है वो सेम तरह की दो बातों को आपस में जोड़ने की हो रही है। अब आप इमेजिन करें कि मैं एक और सेंटेंस में कहूँ कि मैंने ielts में नाइन बैंड स्कोर किया और मुझे ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा मिल गया, स्टडी वीज़ा। अब आप ऑब्वियसली समझ रहे हैं कि बिना ielts में स्कोर किए वीज़ा नहीं मिल सकता, स्कोर करने की वजह से वीज़ा मिला। दोनों अच्छी बातें हैं, स्कोर करना और वीज़ा मिलना, बट स्कोर नहीं होता तो वीज़ा भी नहीं मिलता। सो that is why वो जो सेंटेंस था वो रिजल्ट की कैटेगरी में आएगा। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने कहा कि कल मेरे मैनेजर ने मुझे सबके सामने डांटा, ये बुरी बात है। फिर मैंने कहा कि उसने मुझे कंपनी से बाहर निकालने की धमकी भी दी। नाउ ये सपोर्ट वाला केस है, एक बुरी बात की फिर दूसरी बुरी बात की, लेकिन ऐसा नहीं कि डांटा तभी उसने धमकी दी, इनका आपस में कुछ खास कनेक्शन नहीं है। हो सकता है वो नहीं भी डांटते तब भी वो धमकी दे सकते थे। हाउएवर अगर मैं एक एग्जांपल दूं, मेरे मैनेजर ने कल मुझे सबके सामने डांटा और गुस्से में आकर मैंने अपनी जॉब से रिज़ाइन दे दिया। अब देखिए दोनों बुरी बातें, डांटना और जॉब से रिज़ाइन देना दोनों बुरी बातें हैं, लेकिन अगर पहला काम नहीं हुआ तो, तो शायद सेकंड काम नहीं होता। तो आपको यहाँ से क्लियरली समझ आ रहा है, अगर पहले की वजह से दूसरा हुआ तब अपने रिजल्ट वाले वर्ड्स यूज़ करेंगे, और अगर पहले दूसरे का कोई खास कनेक्शन नहीं है लेकिन सेम कैटेगरी के हैं तब अपने सपोर्ट या एडिशन का इस्तेमाल करेंगे। सो दैट्स इट. अभी तक आपने सीखा क्या होता है लिंकर, स्टार्टर, कनेक्टर, तीनों को एक बार रिवाइज कर लेना, दिमाग में इमेज उनकी रखना, इस वीडियो से काफ़ी स्क्रीनशॉट ले लेना। और आपने ये भी सीखा कंट्रास्ट, सपोर्ट और एडिशन और रिजल्ट क्या होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो पूरी इस पूरी वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब आपके सामने आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि आप लोग प्लीज़ टेंशन मत लेना। हो सकता है पहली नज़र में आपको लगे कि ये मैं क्या देख रहा हूँ, ये क्या चीज़ है जो मेरे सामने आ रही है, बट थोड़ा सा रिलैक्स होके इस पूरी टेबल को अच्छे से समझ लेना। मेरे ख्याल से सिर्फ यही टेबल आपकी रीडिंग में कम से कम 12 से 15 नंबर आपके इंप्रूव करवा सकती है। तो पूरी कंसंट्रेशन के साथ देखना और इस टेबल के नोट्स अपने साथ बनाते रहना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला देखिए, सबसे पहली लिस्ट में चलते हैं। मैं आपके साथ पॉइंटर यूज़ करूंगा ताकि आपको ध्यान से समझ आए। तो देखिए सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि हमारे पास कंट्रास्ट के लिए कौन-कौन से वर्ड्स हैं। आप इस टेबल को ऐसे याद करें, कंट्रास्ट के लिए ये हैं, इसके अलावा एडिशन के लिए ये हैं और सबसे लास्ट में रिजल्ट के लिए हमारे पास ये हैं। जब कंट्रास्ट आता है तो कंट्रास्ट दिखाने के लिए, मतलब बिल्कुल उल्टा बताने के लिए, however, yet, in contrast, nevertheless, although, EVENTHOUGH, while, despite, in spite of, but, yet, ये सारे यूज होते हैं। पर आपको ये देखना पड़ेगा, देखिए दो सेंटेंसेस हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, तो अब आपको ये देखना पड़ेगा कि हमें जो वर्ड फिल करना है वो कोमा के बाद आ रहा है या वो फुल स्टॉप के बाद आ रहा है। अगर वो वर्ड कोमा के बाद आ रहा है तो आपको याद होना चाहिए कि कोमा के बाद सर ने बताया था कि इनमें से केवल ये कनेक्टर यूज होते हैं, तो कोमा के बाद या तो वहां पे बट आएगा या फिर वहां पे येट आएगा। मान लीजिए लिखा आया कि, अ, चार्ली एक बहुत प्यारा कुत्ता है, फुल स्टॉप, सॉरी कोमा, और कोमा के बाद डैश आ गया और वहां पे आगे लिखा हुआ चार्ली को ये वाला काम नहीं करना आता। नाउ you know कि चार्ली के बारे में एक अच्छी बात है और एक बुरी बात है, तो दोनों को जोड़ने के लिए वहां पे कंट्रास्ट आएगा। और आपको ये भी दिख रहा है कि कोमा के बाद जगह छोड़ी है, तो कोमा के बाद या तो बट या फिर येट आता है। तो आप अपने ऑप्शन में बट या येट ढूंढें, वहां पे इसको टिक करें, आपका आंसर कभी भी गलत नहीं होगा। अगर आंसर गलत हुआ तो सारे पैसे इस वीडियो के वापस।
आगे बढ़ते हैं। अगर आपको दिखा कि नहीं फुल स्टॉप के बाद हमारे पास ब्लैंक दे रखा है, तो आप ये देखो दूसरी तरफ कोमा दे रखा है या नहीं दे रखा। अगर आपको दिखा कि कोमा है तो फुल स्टॉप के बाद और कोमा से पहले आपको अच्छे से याद होगा लिंकर का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब वहां पे however, yet, in contrast, nevertheless आएगा। आप कहीं बोलेंगे सर ये येट दोनों जगह पे कैसे आ सकता है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, येट दोनों जगह पे आता है। हाउएवर मैंने जब भी देखा है तो मैंने देखा कि येट जो है वो एज ए लिंकर ज़्यादा यूज़ होता है, जब कनेक्टर यूज़ करना होता है तो बट he use किया जाता है। अब मान लीजिए आपके सामने केस आया कि फुल स्टॉप आया और उसके बाद ब्लैंक है लेकिन आगे कोमा नहीं दे रखा है, और आपको आगे दो सेंटेंसेस को बिल्कुल कन्वर्ट, जो बिल्कुल कंट्रास्टिंग सेंटेंस है उनको जोड़ना है, तब आप यहाँ पे स्टार्टर का यूज़ करेंगे। जैसे आप लिखेंगे although, EVENTHOUGH, WHILE, despite, in spite of, तो आप इनसे अपने सेंटेंसेस की स्टार्टिंग करेंगे। I hope आपको इस पूरे खेल से काफ़ी कुछ समझ आया होगा। सिमिलरली आपको जब एडिशन मिले, आपको दिखे कि दोनों सेंटेंस पॉजिटिव हैं लेकिन आपस में कुछ खास कनेक्शन नहीं है। जैसे मान लो एक सेंटेंस आया कि यूरोप ने या फिर मान लीजिए हिटलर ने वर्ल्ड वॉर टू के दौरान पाँच लाख लोगों को मारा, और सेकंड आया हिटलर ने पाँच पाँच हजार ब्रिजेस को तोड़ा या लाइब्रेरीज को तोड़ा। आपको पता है दोनों बुरी बातें हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि पाँच लाख लोगों को मारने की वजह से उसने लाइब्रेरी को तोड़ा। वो एक गंदी बात थी और ये एक और गंदी बात है। अब अगर कोमा के बाद जगह है तो कोमा के बाद तो एंड या फिर ऑल्सो आ सकता है। फुल स्टॉप के बाद जगह है, फुल स्टॉप के दूसरी तरफ देखो कहीं कोमा तो नहीं है, कोमा दे रखा है तो फिर वहां पे moreover, furthermore, additionally, addition, top of that. और मान लीजिए फुल स्टॉप के बाद ब्लैंक है लेकिन दूसरी तरफ कोमा नहीं है तो along with, apart from, in addition to आएगा। सिमिलरली अगर आपको दिखे कि रिजल्ट वाला केस है, मान लीजिए एक एग्जाम्पल आपके सामने आया कि बहुत सारे गांवों में इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन नहीं होता, फुल स्टॉप, फिर आगे लिखा हुआ है कि ब्लैंक है और ब्लैंक के बाद लिखा हुआ है कि लोग बड़े परेशान रहते हैं वहाँ पे। अब आपको पता है कि परेशान होने का कारण यही है कि इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन वहाँ पे नहीं है। आपको सिर्फ ये देखना है कि फुल स्टॉप के बाद जो वर्ड है उसके बाद कोमा है या नहीं है। अगर कोमा है तो therefore, as a result, thereby, thus, इनमें से कुछ आएगा। अगर कोमा नहीं है, फुल स्टॉप है लेकिन कोमा नहीं है, तब अपने because, since या एज का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, सिर्फ जैसे मान लीजिए फुल स्टॉप आया तो ऐसे लिखा जाएगा because many villages are not connected to electricity grid या supply, comma they face a lot of problem. तो इसमें देखिए कोमा सेंटेंस के बाद आता है। अगर आपको याद हो, मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूँ, स्टार्टर्स आपको याद करने पड़ेंगे। देखिए यहाँ पे तो कोमा बीच में सेंटेंस के आता है कहीं पे, लेकिन इसके पैरों में यहाँ पे कोमा नहीं आता, यहाँ पे स्टार्टिंग में कोमा नहीं आता। तो ये चीज़ को थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। अगर आपको दिखे कि रिजल्ट है लेकिन बीच में कोमा के बाद ब्लैंक दिए रखा है, तो कोमा के बाद ब्लैंक है तो उसमें सो या फिर फोर का इस्तेमाल होगा।
तो ये था हमारा पूरा सार। काफ़ी बच्चों का काफ़ी लंबे समय से डाउट था क्या डिफरेंस होता है ALTHOUGH में, क्या डिफरेंस है देयरफॉर में, एडिशन में, एज ए रिजल्ट में। मेरे ख्याल से इनसे बाहर कोई वर्ड आपकी PTE में नहीं पूछा जाता, और शायद जितने भी क्वेश्चंस आपसे इस फॉर्मेट में पूछे जाएंगे आप उनका जवाब देने के लायक आज की वीडियो के बाद बन जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो कि वीडियो आपको कैसी लगी है, क्योंकि आप नहीं जानते कि मैं कितनी शिद्दत से वेट करता हूँ, आपके सारे कमेंट्स का मैं रिप्लाई करता हूँ। और उसका सिर्फ एक ही कारण है कि मुझे अच्छा लगता है जब हम आपस में कम्युनिकेट करते हैं। तो वो कम्युनिकेशन करने का एक ही ज़रिया है आपके पास, वो है कि आप कमेंट करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चेक करो अभी कर रखा है या नहीं कर रखा। अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो अभी उस बटन पे क्लिक कर दें, क्योंकि काफ़ी हद तक आपको ऐसी वीडियोस आगे भी मिलती रहेंगी जिनमें आपको बहुत मुश्किल कंसेप्ट को बहुत ईजी तरीके से बताया जाएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं आप सबसे अगली वीडियो में।